नमस्कार, हमारा नाम है समरीन और आपने देखना शुरू कर दिया है Live Cities. देखिए, Live Cities के न्यूज़ रूम में इस वक्त हम मौजूद हैं और मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर जर्नलिस्ट ज्ञानेश्वर जी। तो देखिए, आज न्यूज़ रूम में चर्चा का विषय था मीसा भारती। देखिए, आप बता रहे थे कि मीसा भारती एक बार फिर से अड़ गई हैं और मीसा भारती के अड़ने से एक बार फिर से राजद परिवार के लिए मुश्किलें खड़ी हो सकती हैं। मामला क्या है, हमारे दर्शक भी जानना चाहते हैं।
देखिए समरीन, मामला जो है वह लोकसभा चुनाव 2024 है और आपको पता है लगातार हम चर्चा कर रहे हैं 2024 के लोकसभा चुनाव को लेकर, और जो विवाद है, जो मांग है, जो अड़ना है, वो है पाटलिपुत्र लोकसभा की सीट। देखिए, मीसा भारती कौन? लालू यादव की सबसे बड़ी बेटी, बिहार के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव की बहन।
हम्म। बहन।
तो देखिए, मीसा भारती फिर से अड़ गई हैं कि 2024 पाटलिपुत्र तो लड़ेंगे हम ही महागठबंधन के टिकट पर।
हम्म। अच्छा। हम्म।
2014 में भी अड़ी, 2019 में भी अड़ी और 2024 के लिए 2023 में भी अड़ रही हैं।
हम्म।
आपको यह भी पता है कि मीसा भारती राज्यसभा की मेंबर हैं।
हम्म। जी। हम्म।
2020 में यह कहकर कि चुनाव मत लड़ो, तब बिहार में एनडीए की सरकार थी, जेडीयू और बीजेपी की।
हम्म।
मीसा भारती को रोकने की कोशिश की गई थी कि यदि तुम चुनाव जीत गई तो फिर राज्यसभा की सीट एनडीए के खाते में चली जाएगी, क्योंकि बहुमत तब एनडीए के पास था।
हम्म। हम्म।
लेकिन मीसा भारती इस बार कह रही है, मैं मानूंगी नहीं, इस बार राज्यसभा की बात भी बेमानी है, क्योंकि यदि मैं जीत गई तो राज्यसभा की सीट महागठबंधन के खाते में ही रहेगी, जिसे मर्जी हो उसे भेज देना।
अच्छा। हम्म। हम्म। हम्म।
तो देखिए, परेशानी की वजह ये है और मीसा भारती का तर्क ये है, जब हमने चुनावी नतीजों का विश्लेषण किया, पाटलिपुत्र लोकसभा सीट को पहले समझिए।
जी। हम्म।
छह विधानसभा क्षेत्र हैं, दानापुर, मनेर, फुलवारी, मसौढ़ी, पालीगंज और विक्रम।
हम्म।
और देखिए, यह वह लोकसभा क्षेत्र है जो 2008 के परिसीमन के बाद बना।
बिल्कुल।
2009 में पहली बार लोकसभा का चुनाव हुआ और जानते हैं तब से लालू परिवार इस सीट पर कब्जा करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन कब्जा हो नहीं पा रहा है।
चुनाव। हम्म। हम्म।
2009 में स्वयं लालू यादव उतर आए थे।
हम्म।
लालू यादव पाटलिपुत्र से भी और छपरा दोनों से चुनाव लड़ रहे थे और पाटलिपुत्र में नीतीश कुमार ने लालू यादव के खिलाफ उनके ही पुराने दोस्त रंजन यादव को एनडीए का उम्मीदवार बनवा दिया था और परिणाम क्या आया था, लालू यादव शिकस्त खा गए थे पाटलिपुत्र की सीट पर, रंजन यादव से हार गए थे। तो देखिए आगे क्यों मीसा भारती अड़ी हैं और इस कारण रीतलाल यादव जो दानापुर के विधायक हैं, दबंग विधायक हैं, वे क्यों परेशान हो रहे हैं, इसे भी समझने की जरूरत है। 2009 के जब चुनावी नतीजे को हम देखते हैं जिसमें रंजन यादव चुनाव जीते थे जेडीयू के उम्मीदवार के तौर पर, तो दो लाख उनहत्तर हजार दो सौ अंठानवे वोट रंजन यादव को आए थे और लालू यादव चुनाव हार गए थे दो लाख पैंतालीस हजार सात सौ संतावन वोट लाकर, मतलब तेईस हजार पाँच सौ इकतालीस वोट से लालू यादव चुनाव हारे थे। लेकिन याद रखिए कि उस चुनाव में रामेश्वर प्रसाद जो माले के कैंडिडेट थे वे भी छत्तीस हजार आठ सौ सैंतीस मत ले आए थे। अब देखिए माले भी महागठबंधन का हिस्सा है, इसलिए मीसा भारती को लग रहा है कि 2024 फतह कर सकती हूं।
हिस्सा है, बिल्कुल कर सकती हैं जी।
अब देखिए 2014 का नतीजा देखिए, 2014 आपको याद होगा, मीसा भारती अड़ गई, लालू यादव तो नहीं लड़ रहे थे और मीसा भारती के अड़ जाने की वजह परिणाम क्या हुआ, राम कृपाल यादव जो लालू यादव के हनुमान कहे जाते थे वे आरजेडी छोड़कर चले गए बीजेपी के पाले में, हम्म, और मीसा भारती उम्मीदवार बनी और मीसा भारती को जीत दिलाने के लिए लालू यादव रीतलाल यादव के गांव तक पहुंच गए थे, क्योंकि रीतलाल यादव उधर फैक्टर हैं दानापुर में, उन्हें मनाने की कोशिश। रीतलाल यादव न्यायिक हिरासत में, फिर भी उनके परिवार के सामने जाकर लालू यादव का मिलना। खैर, तो मीसा भारती टिकट पाई। 2014 में भी मीसा भारती पहली बार चुनाव लड़ रही थी, जीती नहीं, लेकिन नतीजे जो हैं वह 2024 के लिए मीसा भारती को तर्क प्रदान कर रही है। 2014 में रामकृपाल यादव जीते, तीन लाख तिरासी हजार दो सौ बासठ मत आए।
जी।
मीसा भारती चुनाव हार गई तीन लाख बयालीस हजार नौ सौ चालीस मत, मतलब चालीस हजार तीन सौ बाईस मतों से जीत हार का हाँ डिफरेंस रहा।
बाईस मतों से डिफरेंस रहा जी।
लेकिन उस चुनाव में भी आपको याद होगा 2014 में रंजन प्रसाद यादव मतलब जदयू जो 2009 के सांसद थे, नीतीश कुमार अलग हो चुके थे, न वे लालू के साथ थे न बीजेपी के साथ थे, तो रंजन प्रसाद यादव चुनाव लड़ रहे थे जदयू के उम्मीदवार के तौर पर, उन्हें संतानवे हजार दो सौ अट्ठाईस मत।
जी।
तो मीसा भारती जोड़ रही हैं कि जो जदयू का ये कोर वोट है, वो तो इस बार हाँ, और उस चुनाव में भी 2014 के चुनाव में भी रामेश्वर प्रसाद जो मालिक उम्मीदवार थे वो इक्यावन हजार छः सौ अट्ठाईस मत लाए थे और जीत हार चालीस हजार तीन सौ बाईस मतों से ही हुआ था।
वो तो बिल्कुल इस बार उनको हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
अब देखिए 2019 जो पिछला लोकसभा चुनाव है, मोदी का महालहर महाआंधी,
जी। बिल्कुल, हाँ। बिल्कुल बिल्कुल, मतलब 2014 में भी मोदी और 19 में, मतलब लहर जो थी, मैजिक जो था वो डबल हो चुका था।
19 में भी मोदी डबल हो चुका था।
हम्म।
मीसा भारती ने अड़कर फिर से टिकट लिया, ठीक है, किसी की बात नहीं चली कि राज्यसभा के सांसद हूं तब भी हम चुनाव लड़ेंगे, यदि जीत गई तो एक खतरा था कि सीट राज्यसभा की चली जाएगी, लेकिन मीसा भारती जब अड़ती है तो फिर अड़ ही जाती है, बड़ी बेटी है ना।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल। हम्म, बिल्कुल बिल्कुल।
तो 2019 के चुनाव में रामकृपाल यादव को पांच लाख नौ हजार पांच सौ संतावन मत आए और मीसा भारती को चार लाख सत्तर हजार दो सौ छत्तीस मत आए।
हम्म। हम्म।
तो इस तरीके से जीत हार उनचालीस हजार तीन सौ इक्कीस मतों के अंतर से हुआ।
हम्म,
तो देखिए अब मीसा भारती क्यों अड़ रही है?
हम्म। जी।
चर्चा तो ये है कि Ritlal Yadav जो दानापुर के विधायक हैं, वे पाटलिपुत्रा का चुनाव लड़ने की तैयारी किए हुए हैं और पिछले कई महीनों से वह अभियान चला रहे हैं और कह रहे हैं कि इस बार तो हम लड़ेंगे ही लड़ेंगे।
हम्म। जी। हम्म। जी। हम्म।
रामकृपाल यादव बीजेपी में हैं ही, फैसला बीजेपी के नेतृत्व को करना है, लेकिन मीसा भारती ये देख रही है कि 2019 में मैं उनचालीस हजार तीन सौ इक्कीस मतों से हारी, 2014 में चालीस हजार तीन सौ बाईस मतों से हारी और 2009 में उनके पिता लालू प्रसाद यादव तेईस हजार पाँच सौ इकतालीस मतों से हारे।
बीजेपी में है ही। जी। हम्म हम्म हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
मतलब जीत हार का फासला चालीस हजार से कम कराता है।
कम करा जी।
2019 के लोकसभा चुनाव के नतीजे को देखेंगे तो जो छह विधानसभा क्षेत्र हैं, दानापुर, मनेर, फुलबारी, मसौढ़ी, पालीगंज, विक्रम, इनमें तीन में आरजेडी ने बढ़त हासिल की, मतलब मीसा भारती ने, और तीन में रामकृपाल यादव ने, मतलब बीजेपी ने।
हम्म। जी। हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
देखिए मनेर, मसौढ़ी, पालीगंज, यहाँ आरजेडी को बढ़त मिली थी और विक्रम, फुलबारी और दानापुर में बीजेपी को बढ़त मिली थी।
हम्म। हम्म।
लेकिन जब 2020 में विधानसभा चुनाव हुए तो इन सभी छह विधानसभा क्षेत्रों में कोई भी एक सीट बीजेपी नहीं जीत पाई, जबकि नीतीश कुमार साथ थे।
विधानसभा चुनाव जी। हम्म। हम्म। बिल्कुल।
तो अब देखिए मीसा भारती का निष्कर्ष ये है कि नीतीश कुमार हमारे साथ हैं, माले हमारे साथ हैं, तो इनके पास कम से कम पचास हजार वोट तो हैं, सत्तर हजार वोट तो हैं।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म।
और 2009, 2014 और 2019 के नतीजे ये बताते हैं कि देखिए 2009 में जिधर नीतीश कुमार रहे उधर जीत मिली, रंजन यादव जीते अलायंस के कैंडिडेट, बीजेपी अलायंस के कैंडिडेट।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल। हम्म।
2019 में नीतीश कुमार साथ में थे, हा?
हम्म। बिल्कुल।
तो रामकृपाल यादव जीते।
जी।
और 2014 में चूंकि रंजन यादव को नीतीश कुमार ने खड़ा कर दिया था और वे संतानवे हजार दो सौ अट्ठाईस मत काट कर ले गए, इसलिए मैं हार गई और रामकृपाल यादव को जीत मिल गई।
खड़ा कर दिया था। हम्म, हम्म। हम्म। जीत मिल गई।
तो ये जो है, और यह परेशानी राजद परिवार के भीतर से ज्यादा लालू परिवार में, क्योंकि मीसा भारती अड़ गई है कि मुझे लड़ना ही लड़ना है, तो ऐसे में क्या होगा?
हम्म। जी। हम्म। जी। बिल्कुल।
हाँ, ऐसे में बड़ा सवाल। रीतलाल यादव जो तैयारी कर रहे हैं, दिन रात अभियान चला रहे हैं।
हम्म।
अब देखिए, मीसा भारती 2019 के चुनाव के बाद कितने दफे अपने संसदीय क्षेत्र जहां वह फिर से लड़ना चाहती हैं वो आ, आई हैं, इसकी जानकारी प्राप्त करनी होगी।
हम्म। बिल्कुल।
या फिर राज्यसभा में उन्होंने बिहार के मसले पर कितने बार बोला है, यह भी देखने की बात होगी।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल।
लेकिन हाँ, घमासान शुरू है फिर से।
शुरू हो गया है, बिल्कुल।
हाँ, और देखना ये होगा कि लालू परिवार कहाँ कहाँ से चुनाव लड़ता है।
हम्म। हम्म।
छपरा भी लालू परिवार की सीट है, ठीक है ना।
बिल्कुल। हम्म।
राबड़ी देवी कभी जीत नहीं पाई, यह दूसरी बात है।
हम्म।
पिछले दफे चंद्रिका यादव को लड़ाया गया था, वे समधी थे, लेकिन इस बार किसे?
बिल्कुल।
क्या रोहिणी आचार्य?
हम्म।
छपरा की बात आती है तो लोग रोहिणी आचार्य जो लालू यादव की वो बेटी, वो बेटी जिसने किडनी देकर अपने पिता की जान बचाई, तो लोग कहते हैं कि यदि रोहिणी आचार्य उम्मीदवार हो जाती हैं तो कई तरीके के बंधन मतदाताओं में टूट जाएंगे और लोग कहेंगे बेटी हो तो रोहिणी आचार्य जैसी, जिसने इस जवानी में, इस कम उम्र में अपनी किडनी देकर पिता की जान बचाई है।
हम्म। सिंगापुर वाली बेटी। हम्म, जिन्होंने किडनी, बिल्कुल, मिसाल कायम कर दी। हम्म। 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 ऐसे। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
लेकिन मीसा भारती की जिद पाटलिपुत्र पर भारी पड़ेगी, मीसा भारती को टिकट मिलेगा या रीतलाल यादव जो लगातार लगे हैं।
हम्म। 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 या फिर फिर से कोई कहीं ना कहीं बगावत ना हो जाए, क्योंकि हमने देखा है कि रामकृपाल यादव ने एक बार बगावती तेवर उन्होंने अपना लिया था।
हाँ, और बगावत नहीं तो हुआ ना, 2014 में बगावत कर ही वो बीजेपी में गए ना, और जब बगावत होगी तो फिर आप जानते ही फायदा किसको मिलेगा, फायदा एनडीए अलायंस को मिलेगा।
बिल्कुल, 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 बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल।
तो यह देखने की बात है।
बिल्कुल, और ताकि में वृद्धि।
इसलिए मैं कह रहा था कि मीसा भारती अड़ी हुई हैं, लड़ रही हैं और फिर से 2024 के लिए तैयार बैठी हैं।
हम्म। जी हाँ, तो सुना आपने कि अब क्या कुछ होगा 2024 में, कौन खेला कर देगा और क्या कुछ होने वाला है। इस तरह के तमाम अपडेट्स बिल्कुल ऐसे ही हम आपको Live Cities पर देते रहेंगे। तो ऐसे तमाम अपडेट्स के लिए ऐसे ही हमारे साथ बने रहिएगा और देखते रहिएगा Live Cities. शुक्रिया।